परिचाए बच्चू आज हम लोग Eldehyde, Ketone तथा कार्बोकस लिग अमलों के बारे में पढ़ेंगे सर Eldehyde क्या होते हैं Eldehyde कार्बनिक योगिक होते हैं जिसमें फाइड्रो कारबन श््ट्रंखला के अंत अमें Eldehyde समूँ जोडे होते हैं ये aldehyde समू क्या होता है सर? बेटा, aldehyde CH तथा O के रूप में परिभाशित प्राकारियात्मक समू है. अब तुम में से कोई मुझे बताओगे कि कीटोन क्या होते हैं? हाँ सर, कीटोन कार्बनिक योगिक होते हैं, जिसमें दो कार्बन परमाड़ों से कार्बोनिल समू बहुत अच्छे राज, तो आओ इस पार्ट में aldehyde, कीटोन तथा कार्बोक्सिलिक अमलों के बारे में विस्तार से जानें. इस पार्ट के अंध में आप निम्र करने में सक्षम हो जाएंगे. कार्बोनिल योगिकों को परिभाशित करना. कार्बोनिल समू के नामकरन एवं सन्नचना का वड़न करना. aldehyde एवं कीटोन बनाने की विधी की व्याख्या करना. aldehyde bourgं कीटोन के भौतिक गुणों की व्याख्या करना. कार्बोनिल योगेक कार्बनिक रसायन में कार्बोनिल समूह एक प्राकारियात्मक समूह होता है, जिन में कार्बन परमाणू, आक्सीजन परमाणू से दूई आबंध द्वारा बंदा होता है. LD हाइडो में कार्बोनिल समूह के कार्बन परमाणू की कम सिकम एक संयो जगता एक हाइडोजन परमाणू से संत्रिप्त होती है, तथा अन्ने संयो जगता अलकाईल या एराईल समूह के कार्बन द्वारा संत्रिप्त होती है. आता LD हाइट समोह के प्राकारियात्मक समोह CHO है किटोन में कार्बोनिल समोह के कार्बन की दो संयों जगताएं एलकाईल या एराईल समोह के कार्बन द्वारा संत्रिप्त होती है किटोन को सामान सुत्र RCOR' द्वारा प्रदशित करते हैं जहां R तथा R' एलकाईल समोह है वे यौकिक जिन में कार्बोनिल समोह ऑक्सीजन से आबंदित होते हैं कार्बोक्सिलिक अमल कहलाते हैं कार्बोक्सिलिक अमल के व्योतपन वैसे यौकिक होते हैं जिन में कार्बोनिल समोह के कार्बन नाइट्रोजन तथा हैलूजन से जुड़े होते हैं इन्हें क्रमशा, हैमाईट तथा एसिल हैलाईट कहते हैं कार्बोनिल समुह के नामकरण तथा सन्दचना नामकरण एल्डी हाइड तथा कीटोन एल्डी हाइड तथा कीटोन के नामकरण की दो पधतियां हैं वे हैं सामाने नाम तथा आई यू पी एसी नाम सामाने नाम Aldehyde के सामाने नामों को संगत कार्वोक्सलिक अमलों के अंग्रेजी नामों से अनुलगन इक के इस्थान पर Aldehyde के अनुलगन से प्रतिस्थापित कर प्राप्ट किया जाता है एल्डिहाइड श्रिंखला में तर्थिस्थापियों की इस्थिती को ग्रीक अक्षर अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा इत्यादी से प्रदेशित करते हैं अल्फा कार्बन वो होता है जो एल्डिहाइड समू से सीधे सनलगन होता है सामाने पद्धती में की टोनों को नामकरण कार्बनिल समू से सनलगन हैलकिल समू के नामों में की टोन शब्द जोड़ कर दिया जाता है कार्बनिल समू के नामकरण तथा सन्नचना आई यू पी ए सी नाम आई यू पी ए सी पद्धती में एल्डिहाइडों का नाम निम्ने नियम समू के अनुसार किया जाता है अंग्रेजी के मूल यौकिक अर्थात कार्बनिल समू की सबसे लंबी कार्बन शरंखला को निर्धारित कीजिए उनके स्थान पर मूल एलकेन के अंतिम ए को हटा कर अल जोड़ दीजिए कार्बोनेल कारबन से आरंब होने वाली श्रंकला को कारबन एक अंकित कीजिए सभी प्रतिस थापियों को अंकित कीजिए तथा उनके नाम दीजिए उधारण के लिए दो मिथाइल प्रोपेनल, तीन ब्रोमो, दो मिथाइल ब्यूटेनल वैसे योगिक जिनमें वले से LD हाइडिक समुह जुड़े होते हैं, कारबोल्डी हाइड चब्द के पीछे वले का नाम लिखा जाता है IUPAC नामकरण पद्धती में कीटोन के नामकरण के नियम LD हाइडों के समरूप ही है यद्धिक कीटोन में कीटोन का नाम O-N-E द्वारा मूल एलकेन में से ये को प्रतिस्थापित करके प्राब्द किया जाता है तथा कारबोनिल कारबन की स्थिती को एक संख्या द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है उधारन के लिए 2 हेप्टेनियोन, 2 नोनेनोन चक्रियक की टोनों में कारबोनिल समोह के कारबन परमाणों को संख्या एक देते हैं अन्य प्रतिस्थापियों के निवन संख्याओं वाले योगिकों को दक्षना वर्त दिशा में या बामा वर्त दिशा में संख्या दी जाती है कार्बोनिल समोह का नामकरण तथा संदचना कार्बोनिल समोह की संदचना कार्बोनिल कारबन तीन अन्य परमाणों से सिग्मा बंध द्वारा जुड़े होते हैं चूंकि ये आबंध SP2 कच्छक का उप्योग करते हैं अता वे समतल में एक दूसरे से 120 डिग्री पर फ्यले होते हैं कार्बोनिल कारबन के 6P कच्छक ऑक्सीजन परमाणों से पाई बंध बनाते हैं इस प्रकार कारबन तथा ऑक्सीजन दुई आबंध द्वारा जुड़े होते हैं क्योंकि कार्बन तथा आक्सीजन की विद्धुद रिनात्मक्ता के मान भिन भिन होते हैं, इसलिए कार्बन तथा आक्सीजन के बीच निर्मित बंद ध्रुविय होते हैं। वास्तों में आक्सीजन परमानों पर इलेक्ट्रोन घनत वो बढ़ जाता है जो कार्बन पर आंशिक धन आवेश विक्सित करता है तथा आक्सीजन परमानों पर आंशिक रिन आवेश विक्सित करता है तथा कार्बोनिल कार्बन एक इलेक्ट्रोन रागी केंद्र तथा कार् प्रोपिनोन तथा डाई इथाईल इथर के बल आगून क्रमशा 2.72, 2.88 तथा 1.18 होते हैं। अल्डी हाईड तथा कीटोन का विर्चन, अल्डी हाईड तथा कीटोन का विर्चन, अल्कोहालों के ऑक्सीकरन द्वारा, प्रात्मिक अल्कोहाल का अल्डी हाईड में ऑक्सीकरन, एक ब्यूटेनॉल का पाईरी डीनियम, डाइक्रोमेट की उपस्तिती में ऑक्सीकरन होता ह तथा ब्यूटेनल प्राप्त होता है। प्राथमिक एलकोहॉल को LD हाइट में आक्सिक कृत करने के लिए मृद्वल आक्सिकारक एजेंट कहोना आविशक है। अन्य था LD हाइट का आक्सिकरण पुना कारबोकसिलिक अमल में हो जाता है। दूतियक एलकोहॉल का आक्सिकरण कीटोन में होता है। आइसो प्रोपाइल एलकोहॉल में क्रोमिक अम्र को मिलाने पर प्रोपेनोन बनता है जो एक कीटोन है। LD हाइट तथा कीटोन का विर्चन एलकोहॉलों के वी हाइट्रोजनन द्वारा जब एलकोहॉल वाश्प को चांदी या तांबे जैसे तब्त धातु के उत्प्रेरत पर गुजारा जाता है तो प्रात्मिक एलकोहॉल एल्डिहाइट देता है जबकि दूतियक एलकोहॉल कीटोन देता है। जब इथेनॉल के वाश्प को तांबे पर गुजारते हैं तो प्रोपेनोन बनता है तथा हाइट्रोजन गैस मुक्तो होती है। एल्डिहाइट तथा कीटोन का विर्चन हाइट्रोकार्बनो द्वारा एलकिनो के ओजोनी अबघटन द्वारा अलकिनो के ओजोनी अबघटन ओजोनायट देता है, जिसका जिंक तथा जल से अपचयन करने पर एल्डिहाइट तथा कीटोन प्राब्द होता है। ओजोन कैस इथीन से अभिक्रिया करता है तथा ओजोनाइट बनाता है जिसमें जल के साथ जिंक मिलाने पर मिथिनल तथा हैड्रोजन पर ऑक्साइड बनता है। हाइडोजन पर ऑक्साइड बनता है एलकिनो के जल योजन त्वारा जब एसिटिलीन भाप को मरक्यूरिक सल्फेट की उपस्तिती में जलिये सल्फियूरिक अमल से होकर गुजारा जाता है तो एसी टल्टिहाइड बनता है। एल्टिहाइडों का विर्चन एसिट क्लोराइड क्लोराइड अमल द्वारा। बेंजोयल क्लोराइड का बेरियम सल्फेट पर पैलेडियम की उपस्तिती में उत्प्रेर की उपचयन करने पर बेंजल्टिहाइड प्राप्त होता है। नाइट्राइल तथा एस्टर द्वारा। नाइट्राइल को स्टेनस क्लोराइड तथा हैड्रोक्लोरिक अमल से अपचयत कराने पर इमीन प्राप्त होता है। जल अपघटन के पश्चात संगत अल्टिहाइड देता है। इस अभिक्रिया को स्टिफेन अभिक्रिया कहते हैं। नाइट्राइल को डाई आईसो ब्यूटाइल अल्यूमिनियम हाइड्राइड द्वारा इमीनों में अपचयत किया जा सकता है। जिसका पुनहा जल अपघटन होने पर अल्टिहाइड प्राप्त होता है। एस्टर डाई आईसो ब्यूटिल अल्यूमिनियम हाइड्राइड से अल्टिहाइड में अपचयत हो जाता है। एल्टिहाइड इवं कीटोन का विर्चन हाइड्रोकारबन द्वारा आरोमेटिक हाइड्रोकारबनों से निम्न विधियों दारा एरोमेटिक एल्टिहाइड बनाया जाता है। मिधाइल बेंजीन के ओक्सी करण द्वारा बेंजल्टी हाइड को टॉलूइन से इताड अभिक्रिया द्वारा बनाया जा सकता है अभिक्रिया में कार्बन डाइसलफाइड में क्रोमिल क्लोराइड से टॉलूइन का ओक्सी करण होता है जो क्रोमियम संकुल देता है जिसका जल अबघटन करने पर बेंजलडिहाइड प्राप्त होता है टॉलूइन को एसिटिक एन हाइड्राइड में क्रोमिक आकसाइड त्वारा आकसिक क्रित करने पर बेंजीलिडीन डाई एसिटेड बनता है जो जलिये अम्र के साथ जल अबघटन करने पर संगत बेंजल्डी हाइड देता है एल्डी हाइड तथा कीटोन का विर्चन पाश्व श्रिंखला के क्लोरीनन के पश्चाथ जल अबघटन टॉलूइन के पाश्व श्रिंखला क्लोरीनन से बेंजल्डी हाइड प्राप्थ होता है जिसका जल अबघटन करने पर बेंजल्डी हाइड प्राप्थ होता है ये बेंजल्डी हाइड के उत्पादन की ओद्यों की क्विधी है बेंजीन या इसके व्युत्पन की कारवन मोनो आकसाइड तता हाइटोजन क्लोराइड गैस से निरजल अलुमिनियम क्लोराइड की उपस्थिती में अभिक्रिया कराने पर संगत बेजल्डीहाइड प्राप्त होता है अल्डीहाइड एवं कीटोन का विर्जन ग्रीनियार अभिकर्म की कैडमियम क्लोराइड से अभिक्रिया के फल सोरूप भारी धातू व्युत्पन प्राप्त होता है अर्थात एक कार्बनिक कैडमियम योगिक तथा मैगनेशियम क्लोराइड प्राप्त होता है कार्बनिक कैड्मियम अभी कर्मक की ऐसिल हैलाइट के साथ अभी क्रिया प्रचुर नाभिकरागी होती है इस प्रकार ऐसिल क्लोराइट के साथ कार्बनिक कैड्मियम की अभी क्रिया कीटोन के विर्जन के लिए महत्रपून विधी है केट्बियम अभी कर्मक उपयोगी है क्योंकि वे कीटून के उप उत्पादक को जोड़ने के लिए अभी क्रिया करने की अवस्था में अभी क्रिया रुख जाती है अभी कर्मक के साथ नाइट्राइल की अभी क्रिया के पश्चाद जल अब खटन करने पर कीटून बनता है इधर में ग्रीन यार अभी कर्मक प्रोपेन नाइट्राइल से अभी क्रिया करता है तथा तब ये एक मध्य वर्थी देता है जिसका जल अब खटन करने पर प्रोपायोफिनोन प्राप्त होता है बेंजीन या प्रतिस्थापित बेंजीन द्वारा बेंजीन या प्रतिस्थापित बेंजीन की लोरीन अम्र के साथ निरजल अलुमिनियम क्लोराइट की उपस्थिती में प्रतिक क्रिया कराने पर संगत की टून प्राप्त होता है ये अफिक्रिया फ्रीडेल क्राफ्ट्स ऐसी टिलन कहलाती है गुण धर्व भौतिक अवस्था पार्मेल्टी हाइड जो कमरे के ताप पर गैस है उसको छोड़कर अधिकांज एल्टी हाइड तथा कीटोन साधारन ताप पर गैस है कम आडविक द्रवेमान वाले एल्टी हाइडों में टीक्षन गंध पाई जाती है जबकि उच्च आडमिक द्रव विमान वाले एल्डिहाइड एवं कीटोन में सुगंध पाई जाती है वास्तों में कुछ कीटोन का उप्योग सुगंधों में होता है प्राक्रितिक स्रोज से प्राप्त कुछ एरोमेटिक एल्डी हाइडों में बहुत अच्छी सुगंद होती है बहुत इक गुण धर्म कौथनाग एल्डी हाइड एवं कीटोन में सम तुल्ले आडविक द्रवयमान के हाइडो कार्वनों की तुल्ला में कौथनाग उच्छ होते हैं यही कारण है कि एल्डी हाइड एवं कीटोन में धुरुव ये कार्बोनिल समुहूं तथा उन में मजबूत अंत्रा आण्मिक दुईद्रुव दुईद्रुव आकर्शन होता है। कार्बोनिल कार्बन के चारों और एल्गिल समुहूं को विकर्शित करने वाले दो एलेक्ट्रौनों की उपस्तिति के कारण कि टोन अपने संगत तमाव-्यवी एल्डी हाइडों से अधिक धुरुव यह होते हैं। अता कीटोनों के कोथनांग समाव यवी LD हाइडों की तुलना में थोड़ा उच्छे होते हैं। हाइडोजन बंद बनाने की उनकी च्छमता के कारण होता है। जल में इन योगिकों की विलेता एलकिल समों के आकार में वृध्धी होने के साथ घड़ता है। ये अणु में अध्रुविय भागों के परिमार में वृध्धी के कारण होता है। गंध युक्त विशाक्त गैस है जर्मन रसाइनक के आगस्त वौन हाफमान ने इसे सन 1867 ECV में कोजा मेधेनल रंजग तथा प्लास्टिक के निर्माण में प्रिवक्त होता है ये आखों शिलेश्मा जिल्ली तथा उपरीश वसन तंत्र में वो तेजना उत्पन न कर सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ तीखा है उसे संग्शेप में तोराएं कार्बॉनल समूहू एक प्राकारियात मक्समूह है जिनमें कार्बन परमाणूं से दूई आबंधी ऑक्सीजन परमाणूं सनलगन होते हैं एल्डी हाइटों के सामाने नामों को लिखने के लिए कार्बोक्सिलिक अमलों के संगत अंग्रेजी नाम के अंत में इस्थित अनुलगन इक यानि आई-सी के स्थान पर एल्डी हाइट लगा कर प्राप्द किया जाता है सामाने पधती में कीटोनों का नाम कार्बोनेल समूं से जुड़े अल्किल समूं के नामों में कीटोन शब्द जोड़ कर किया जाता है कार्बोनेल कार्बन तीन अन्ने परमाणों से सिग्मा बंद द्वारा जुड़े होते हैं तथा कार्बोनेल कार्बन के शेश पी कक्षक आक्सीजन परमाणों के साथ पाई बंद बनाते हैं अधिकार्श सामानने एल्डी हाइट तथा कीटोन साधारन ताप पर द्रव होते हैं एल्डी हाइडोन तथा कीटोनों के समतुले आडमिक द्रवेमान के हाइड्रो कारबनों की तुल्ला में उच्छे कौथनांग होते हैं एल्डी हाइडोन तथा कीटोनों के निम्न सदस से जल में विलाए होते हैं किन्तु एलकिल समुह के आकार में प्रिद्धी होने से जल में इन योगिकों की तुल्ला में विलेता घटी जाती है.